Hello Friends, Way2Learn में आपका हार्दिक स्वागत है मैं रोहित कुमार आपके सामने ले के आ गया हूँ कलर का नोटिफिकेशन अब आप लोग बोल रहे हूँ किलर का नोटिफिकेशन तो मैंने देख लिया तो मैं इसलिए नोटिफिकेशन ले के आया था मैं लास्ट में लेके आ रहा हूँ क्योंकि देख रहा हूँ अब जो है अब लास्ट स्टेज पे अब वेकैंसी इंक्रीज नहीं होगी मतलब अमने टोटल जो वेकैंसी आ गई है वो आ गई है 2557 तो आप लोग आप कॉंसेंट्रेट कर दीजिए क्योंकि 2557 बहुत ही कम वेकैंसी है पिछले साल के अनुसार पिछले साल 8000 के अपरोक्स वेकैंसी आई थी लेकिन इस बार पचीस सो ही वेकैंसी देखने को मिली है तो आप लोग थोड़ा पढ़ाई में और भी अटेंटिव हो जाए आई पिएल का इंजो है तो कर रहे होंगे आप लोग आई पिएल का मज़ा ले रहे होंगे लेकिन आई पिएल से ज्यादा ध्यान आप लोग प्लर के एक्जाम पर दीजिए क्योंकि आई पिएल तो दो महिना बाद खतम हो जाएगा आपका तो भविस से बनाना है तो आप लोग पलर की और फोकस करें देखिए वेकेंसी 2557 है तो वेकेंसी बहुत कम है तो मैं तो सबको ये नहीं बोल सकता हूँ कि सारा का सेलेक्शन हो जाएगा तो मैं ये बता सकता हूँ जो कमपटीशन में बैठेंगे अगर वो कमपटीशन में बैठने के लिए बैठ रहे हैं तो वो कृपिया फॉर्म ना भरे क्योंकि ये कमपटीशन बहुत हार्ड होने वाला है दोस्त क्योंकि देख रहे हैं वेकेंसी बहुत कम हैं और वेकेंसी कम हैं इसलिए जो competition है बहुत ही hard होगा, means cut-off जो होगा बहुत high होगा, तो सारा का तो selection हो नहीं पाएगा, जो महनत करेगा दोस्त वसी का selection हो पाएगा, तो मैं आसा कर रहा हूँ, आप लोग महनत करेंगे और पूरा notification देख लेजिए, और previous cut-off का मैं analysis भी करवा हूँगा, तो मैं इसमें क्या बता हूँगा आपको, syllabus तो आप लोग जानते होंगे, बट मैं crisp syllabus बता दूँगा, qualification क्या रहेगा, exam pattern क्या रहेगा, important dates क्या रहेगा, exam center बहुत सारे बच्चे को doubts है, exam center कहा होगा, जैसे कि बहुत सारे बच्चे क्या किये थे, RRV का फॉल फिल अप कर दिये, वो फिल अप कर दिये पटना से, तो center कहा हम मिल गया, उन्हें पटना मिल गया, अब जाए तो जाए कहां lockdown में, तो मैं आपको बता देता हूँ, government अभी exam लेने के लिए बहुत ही attentive है, और जैसा कि TCS अभी बता रहे हैं कि वो अभी recent बहुत सारे exam लेगी, तो इनका जो clerk होगा, IBPS clerk का जो tentative date है, उसी दिन आपका exam संभव हो है, means 100% exam हो जाएगा, तो आप लोग अभी जहां पर भी हैं, वहीं पे center में apply करें, means अगर आप लोग अभी राची में हैं, तो राची में apply करें, अगर भोपाल में, तो भोपाल में apply करें, center means आप लोग center भोपाल ही करें, तो चलिए कौन से apply कर सकते हैं, तो graduated लोग apply कर सकते हैं, और advertisement number है, CRP clerk X10, तो हम लोग इसका पहले बात कर लेते हैं application fee की, अगर application fee की बात करें तो 850 रुपिया लग रहा है, previous साल 750 रुपिया लगा था, इस साल 100 रुपिया ज्यादा लग रहा है, तो 850 रुपिया ज्यादा ही है, क्योंकि जो भी है fee 850 लग रहा है SCST और PH का fee 175 लग रहा है आप लोग ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं वेकेंसी की बात करें तो वेकेंसी देखिए 2557 पोस्ट है जिसमें जेनरल की वेकेंसी है 1186 OBC की है 560 EWS की जो वेकेंसी है 215 SC की है 376 और ST की है 220 यह सारा वेकेंसी हो गया अगर हम बात करें इसके बाद important dates की तो दो तारिक से 2 यानि की 2 September से exam form start हो गये थे last date है जो की अब तक पहुँच गिया है जो की 23 September है कल या परसो last date है आपका तो last date of exam payment exam payment आप 20 तारिक को कर सकते हैं PET training जो होगा PET training 23 से 28 नौवंबर को होगा online pre exam जो की देखिए online pre exam 5 से 13 दिसंबर 2020 तो मान के चलिए online pre exam 5 से 13 दिसंबर के बीच हो जाएगा confirm है admit card आजाएगा आपका 18 तारिक को 18 नौवंबर को admit card आजाएगा mains का date यह लोग बता दियें 24 तारिक को mains होगा और mains का admit card जो आजाएगा जनौवरी में आजाएगा तो यह सारे details थे इसके बाद cut off में आने से पहले हम लोग आजाएंगे पहले notification को देख लेंगे notification देखने के लिए हम लोग पहले आजाते हैं notification page में तो यह रहा हमारा notification तो notification में आजाते हैं हम लोग यह देखिए आप लोग notification तो पढ़ चुके होंगे और नहीं पढ़े होंगे तो आप लोग को मैं description में link दे दूँगा वहाँ से download कर लिजेगा तो देखिए यह सम्में जो यह सम्में देखिए bank जो participate कर रही है bank of Baroda है, Canra bank है Indian Overseas, Yuko bank, Bank of India, Central bank यह सारे bank है लेकिन सारे का vacancies क्या क्या है NIL है, सारे का vacancies 00 है किसी का है तो किसी का नहीं है NIL है मैंने date आपको बता ही दिया है सारा date जो tentative dates मैंने date आपको बता दिया है इसके बाद eligibility criteria की बात करूँ तो आप Indian हो, Nepal हो Indian citizen of Indian हो या Nepal हो, या Bhutan के हो या Tibetan refugee है यह सारे apply कर सकते है और age की बात करें तो minimum जो age है वो BCR से और maximum क्या है 28 year age limit है इसके बाद और कुछ documents की बात करें तो आपको एक education qualification की बात कर ले तो सिप आपको graduation degree होना चाहिए कोई भी government of India qualification means कोई भी institute या कोई भी university से आपका एक graduation degree होना चाहिए बाकी और कोई necessary नहीं है यह सारे हुए आपके qualification details में इसके बाद और भी बहुत सारे चीज यहाँ पर mentioned है आप लोग एक बार इसे पढ़ लीजेगा और जहां तक मैं paper की pattern की बात करूँ तो paper का pattern जो होगा prelims होगा उसके बाद mains का exams होगा तो prelims में आपको English language, numerical ability और reasoning ability यह तीनों पूछे जाएंगे तो इसमें आपको questions मिलेंगे English language में आपको 30 questions रहेंगे numerical ability में 35 questions रहेंगे और reasoning ability में 35 questions मिनेंगे और separately means सब के लिए 20-20 minute individual allot किया जाएगा timing mains exam की बात करें तो mains exam में यह लिख दिया है not in sequence यानि कि यह sequence में नहीं होगा आपका आप पहले अगर general English का paper आजाएगा तो mains exam में कौन कौन से topic आएगे तो general or financial awareness means gkgs और general English के paper आएगे reasoning ability और computer aptitude के question आएगे और quantitative aptitude के question आएगे जिसमें time जो allot होगा सारे के लिए जो होगा वो general and financial awareness के लिए 35 minute होगा general English के लिए 35 minute होगा reasoning and computer aptitude के लिए 45 minute होगा और quantitative aptitude के लिए 45 minutes होगा तो यह सारे होगे आपके time अगर total questions की बात करें तो 190 questions होगा और 200 marks होगा और preliminary exam होगा जो उसमें क्या होगा 100 questions होगे और 100 marks होगे तो यह सारे होगे आपके exam related अगर हम center की बात करें तो center मैं बता दूँ आपको देखें यहाँ पे सारे vacancies दिये हुए है vacancies में देखें अगर center में बात करें तो आपको center हर एक हर एक state में मिल जाएगा और center का column यहाँ पे नीचे में दिया हुआ है तो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ देखें यहाँ पे examination center examination center preliminary mains exam यहाँ पे examination center है जैसे under man and nico bar में preliminary जो exam होगा उसमें port player center है और mains का exam का भी port player है तो इसी तरीके से बहुत सारे जो भी आप अपने district अपने state के होंगे वहाँ पे देख लिजे कौन से center में आपको apply करना है क्योंकि exam जो होगा वो आप मान के चलिए पांच से बारा दिसंबर को हो जाएगा चलिए इसके बाद आप लोको photo auto upload करना पड़ेगा तो photo का image size यह 4 x 5 cm x 3 x 5 cm होगा signature and thumb और एक टो hand declaration आपको apply करते समय upload करना पड़ेगा इसके बाद हम लोग cut off में आ जाते हैं अगर cut off की बात करें हम लोग देख लेते हैं cut off में आ जाए हम लोग तो cut off में हम लोग देख लेते हैं इसमें तो cut off देखें यहाँ पे IVPS color prelims का मैं यहाँ पे आप देख रहे होंगे cut off दिया हुआ है आंदर प्रदेश का जो cut off है वो है 66.25 और दिल्ली का cut off है 71.75 इसी तरीके से जहारखन का cut off है 73 तो देखें जहारखन का cut off सबसे ज़्यादा है तो आप जहां से भी apply करिए कोई दिक्कत नहीं है मैं आपको सिप ए cut off से analysis कर लिजेगा क्योंकि इस बार जो cut off होने वाला है वो थोड़ा जादे जाएगा prelims में prelims में जो cut off है वो थोड़ा जादे जाएगा तो आप लोग को यहां पे cut off मैं दे दिया हूँ तो आप लोग एक बार देख लिजे वैसे मैं बता दे रहा हूँ असम का 63 है बिहार का 65 है चंडिगड का 71.5 है दिल्ली का 71.75 है गोवा का 67 है गुजरात का देखे 27 है तो इसमें आप बकाईए नहीं आप लोग 27 जो cut off है इसमें seats जो है approximately जादे थी पिछले साल तो इसलिए cut off बहुत कम गया है हर्याना का cut off है 68.25 और हिमाचल परदेश का cut off है 62.25 जमू एन कस्मीन का cut off में इंसन नहीं है करनाटका का cut off है 53.25 यह EWS का cut off है केरला का cut off है 73.5 और मद परदेश का है 70 इसी तरीके से सारे cut off इसी pattern में है means 72.75 है means आप मान के चलिए आपका cut off जो है 72.75 है बट इस साल जो cut off लाई करेगा मान के चलिए वो 5-6 marks increase हो जाएगा 5-6 marks increase हो जाएगा means जो cut off हो जाएगा वो आपका 75-80 हो जाएगा cut off तो आप लोग इसी लिए ready रहिए और preparation को और भी मजबूत करते रहिए क्योंकि preparation करेएगा तब ही आप cut off को पार कर पाईएगा तो मेरे जितने भी videos हैं मैं तो mains का करा रहा था लेकिन prelims का reasoning का भी कुछ कराया हो तो आप लोग जरूर देखिएगा इसके बाद mains की बात करें क्योंकि prelims निकालना कोई बड़ा काम नहीं है सबसे बड़ा काम है mains निकालना mains को qualify करना तो mains का जो यहां cutoff दिया हुआ है मैं तीन साल का cutoff लेके आया हूँ यहां पे देखिए 2019-20, 18-19 और 17-18 cutoff देखिए 45.13 और एक चीज और बता देता हूँ mains का cutoff में थोड़ा जादा अंतर देखने को मिलेगा mains plus 2 increase हो सकता है या plus 1 increase हो सकता है लेकिन prelims के जो cutoff है उसमें vast increase देखने को मिलेगा दिल्ली का cutoff है 49.63 2018-19 में था 55.83 और 2017-18 में है 55.82 means देखिए cutoff क्या हुआ बढ़ गया फिर क्या हुआ cutoff घड़ गया तो mains में क्या होता है cutoff decrease भी हो जाता है तो आप एक काम कीजिए मेंस का cutoff उतना जादे important नहीं है आप लोग मेंस में क्या करते हैं मेंस में हम लोग को question को attempt करना है question जितना हो सके attempt करना है बस यही target रखी अपने में कि हम लोग को question कितना attempt करना है क्योंकि paper के हिसाब से cutoff जो है वो बढ़ता या घटता है तो यहाँ पर देखिए मेंद परदेश का 44 है लेकिन 2018-19 में क्या है cutoff जादा है अब 2019-20 में क्या है cutoff 44 है कम है तो cutoff तो मैं एक बार simple आपको rough idea दिखाने के लिए लेते आया हूँ इसी तरीके से बिहार का cutoff है 45.38 और 2018-19 में 51.78 2017-18 में 53.43 इसी तरीके से और भी सारे cutoff है आप लोग एक बार इसे देख लीजेगा वीडियो को पाउच करके एक बार जरूर देख लीजेगा तो यह सारे थे cutoff तो आपको आसा करता हूँ आप लोग को सारे चीज समझ में आया होगा और एक चीज मैं आपको strategy समझाना चाहूँगा तो strategy क्या रहेगा आपको देखे आपको main है prelims prelims में क्या करना है? prelims में आपको qualify करना है तो prelims में qualify करने के लिए आपको minimum 75 to 80 आपको safe score रखना पड़ेगा तब आप prelims में qualify कर पाएंगे और mains में qualify करने के लिए आपको marks जो रखने पड़ेंगे वो 50 plus means 50 plus देखिए 50 plus लाइएगा तब आपके जो means आपको एक allotment seat में अपना नाम देखने को मिलेगा अगर 50 plus से ज़्यादा आप mains में score करते हैं तो यह रहा आपके लिए prelims में आपको 75 to 80 लाना होगा मेंस में 50 plus लाना पड़ेगा अब strategy क्या है strategy कुछ नहीं होता है strategy यह होता है आप exam में कितना time करते हैं तो prelims में आपको मैंने बता दिया आप 75 to 80 तक आप mark up करिए मेंस में 50 plus mark up कर लिजिए तो कैसा लगा आपको हमारा वीडियो अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा facebook channel को यानि facebook को like नहीं किया है तो like कर लिजिएगा और telegram से नहीं जुड़े हैं तो telegram से जुड़ लिजिएगा subscribe नहीं किया हमारे youtube channel को subscribe कर लिजिए क्योंकि मैं हर recruitment ले के आता हूँ बाकि ये तो recruitment लेट से लाया था क्योंकि कुछ मैं देख रहा था कि update आए अगर vacancies increase हो तो मैं सारे notification अपडेट ले के आऊँगा तो instagram में अगर follow नहीं किया हैं तो follow कर लिजिएगा सारा link आपको मैं description channel पे provide करवा दूँगा तो thank you have a nice day पढ़ते रहिए सिखते रहिए और अपना ख्याल रखिए